ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रु साधर जैसी क्रशन, हमारे यूटुब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल यह राशीफल है 12 जनवरी 2023 गुरुवार का दिन है माग महा के कृष्णपक्ष की पंचमीत थी है पूर्वा फालगुनी नामक नक्षत्र होगा तथा सिंग रासी में च तो जीरा खा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर एक बच के तीस मिट से लेके तीन बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निरनए आप अपने अंचांग अत्मा केलेंडर के अनुसर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरिदेव जो की धनु राशी में वहीं चंद्रमा सिंग राश इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार व्रशापकार ककन्या व्रश्चिक मकर एवं कुम्ब ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशाली रेने वाली है दिन इनके लिए प्रसिद्ध होगा धनलाप के साथ कारिक्षित्र में उन्नती और प्रगती के उत्तमा उसर इनको प्राप और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भरुपूर सद उपयोग करे रिष्टेदारों तथा संबंदियों क तथा मित्रों से वैचारिक मध्वेद उत्पन नहों सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आप आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियों के परती आपका रुजान बढ़ेगा राजनितिक संपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए व उपाई के रूप में यदि आप छट के ऊपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की आपन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानशिक शारीरिक ठकावट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रबाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे अर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित महत्वण नेने लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी क रंक नो होगा भागिशली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्यपूर्ण तथा उच्च पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय व्यतित होगा इससे आपके मैं संब्यान में व्रद्दी होगी तथा नई उपलब्दी आपको प् सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक माच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंख रासी की घर के बदलाव रवीनी करन संबंदी योजनाई तयार होगी इन योजनाओं को कारी रूप देने में आपको जो है अधिक समय वितित होगा आर्थी किस्तिती बहतर रखने के लिए बजट बनाकर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए विक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नए नोकरी या नए काम की आप शुरुवात कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वो आगी चल करके आपको अच्छा फाइड़ा देगा और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागि जो है मानसिक शांती प्राप्त होगी रिस्तदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी वा सूजबूच की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधानी बरते चोटी के रूप में गाय को हरी सबजी आ हरी घांस खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतर आत्मा क की आबाज को अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबू तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा मैंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तोदारों की आबाज आही आपके घर में बने रहेगी आप आई के रूप में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की धार्मिक संस्थाओं के साथ सेवा संबंदी कारिय में रूची लेना आपको मानसिक सुकुन देगा सांथी समाज में आपका मान सम्मान तथा रुतबा भी बढ़ने वाला है इस समय अपने लक्ष के प्रती आप पूर्ण रूप से एकागर्चित तथा गंभीर रहे सफलता आपका अवश्य ही प्राप्त होगी वाहन खरीद रोग करके रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप देवी जी को सिंदूर चणाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक साथ होगा भाग्यशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की आपको शार का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ति विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन हो सकता है ध्यान रखे सावधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में क ऐसा करने से आपको मानशिक शान्ती अनुभव होगी और पढ़ाई के लिए जो बच्चे महनत कर रहे हैं उनको मनोवानशित परिनाम की प्राप्ति होगी जिससे उनका होसला और आत्म इश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाई आर्थिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी आपको उपलबधियां प्राप्त होगी सुम्मितव आदर्श बना करके रखना अति आवश्यक है आर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परंतु यह तातका लिखे इसलिए परिशान होनी के उशकता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको फाइदा होगा धनलाब होगा यदि आप लगन तथा एकाग रिचित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कार्य से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय बतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है और के रूप में पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपायत अथा भागिशाली अंक और भाग इशाली, रंग हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ज्ञान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश कर ल और बातो